पूरु में भी ये विसे आ चुका है आपके माद्यम से आ चुका है माननी सदस्यों से मैं आगरा कर रही हूँ कि जिन सदस्यों का लिश्ट में नाम था लेकिन समय की कमी के रहते नहीं लिया गया उनको इस अबते मौका देने की कोशिश की जाएगी बजट पर सामाने चर्चा स्रीमती डिमपल यादव जी माननी सदस्यों स्रीमती डिमपल यादव जी माननी सदस्यों से बोल रही है माननी सदस्यों से डिमपल यादव जी श्मादन ऑचुपएश दॉाष गप्रूरूर, के लिला प्षास, सुखएच तरफिनृ early들이 दो रिंपयादों सुखएख China? झाल एपॉट एफर मिला लुड़क विस एवार्ट रटा राफ घोल्ट पुर्ट करो सब्सक्वार्ट कर लुड़क्ट कर लुड़क्विर्ट पाफ। मानने ये लुड़क्विर्ट इंप लृड़कर अवे वाद फिर डिल्फान हो जी। मानने सदस्वर्ण नियम 377 के अधीन मामलों को सवा पटल पर रखने हैं तू मानने सदस्वर्ण नियम 377 के अधीन मामलों को सवा पटल पर रखा जाएगा जिन सदस्वर्ण को नियम 377 के अधीन मामलों को आज उठानी के अनुमती दी गई है और जो उन्हें सवा पटल पर रखने के इच्चुक हैं वे 20 मिनिट के बीतर मामले को व्यक्तिव रूफ से स अपाथी महांडेग आपने मुझे बजट में बोलने का मोका दिया, मैं आपको धनेवा देना चाहती हूं. हमारा देश किसान प्रधान और कृषी प्रधान देश है अगर हमारे किसान और युवाओं का भविशर सुनिच्चत नहीं कर पा रहे हम तो मैं समझती हूँ कही ना कही हम सब अपने फर्ज से डगमगा रहे हैं जहां वित मंत्री ने नौ प्रत्मिक्ताओं की बात करी और क्रिशी को जहां पहला स्थान दिया गया वही मैं वित मंत्री से पूछना चाहती हूँ कि क्रिशी ग्रामीन अर्थ्रवस्ता की व्रिधी धर क्या है जहां यह कहा गया था कि दो हजार चॉबिस तक आप किसान की आई दुगनी कर देंगे 22 तक किसान की आई दुगनी कर देंगे और जहां MSV का वादा किया गया था तो मैं पूछना चाहूंगी कृशी मंत्री से कि आज agricultural infrastructure में कितना budget या सरकार दुवारा दिया जा रहा है UP को इस budget के तहट क्या मिला है क्या एक भी मंडी पिछले 10 सालों में उत्तर पदेश में बनी है और किसान की जरूरत मंद जैसी चीजों पर क्या या सरकार ने कोई भी GST माफ करी है या खाद में सबसीरी देने मेयोर सरकार कायम रह पाई है और जहां खुद पदारमंतरी आये थे उत्तर पदेश में विधानसभा चुनाव में और उन्हें वादा किया था उत्तर पदेश की जंता को, उत्तर पदेश के लोगों को कि वो अवारा मवेशियों की समस्या से किसानों को हल दिलाएंगे, निजात दिलाएंगे, तो क्या इस अवारा पश्यों की जो समस्या है, जिसकी वजे से आज हमारा देश चौकिदार बन गया है, राद भर सो नहीं पा रहा है तो क्या कोई प्रावधान बजेट में रखा गया है इस समस्या को लेके इसी के साथ जा किसान अंदोलन में लगभक 700 किसानों ने अपनी जान गवाई जा उत्तर पदेश में भी लखीमपूर खीरी में जहां किसानों को रौंदा गया मंत्री जी के बेटो दोरा हम पूछना चाहते हैं सरकार में इस सरकार से कि जहां जो 2014 से 22 तक लगभक एक लाख किसानों ने आत्मात्या की है तो हम वित मंत्री से पूछना चाहते हैं कि पधान मंत्री पसल वीमा योजना के तहित कुल किसान लब कितना मिला है और कहीं इसमें गिरावट आई है तो कितनी गिरावट आई है यह सरकार लगातार एक दशक से किसानों की अवहिलना कर रही है गाउं की अर्थवेवस्ता पूरी तरह चर्मरा गई है और इसकी एक बड़ी वज़े महिंगाई है और जहां मन्रेगा में इस सरकार ने 89,000 करोड का बज़ेट दिया है तो हमारी मांग है कि कम से कम 100 दिन की वेज़े मन्रेगा के तहट लोगों को सुनश्चित करी जाए और लगवाट 20 प्रतिशत मन्रेगा का बज़ेट बढ़ाया जाए इसी के साथ शिक्षा बज़ेट में भी लगातार हमारा घट रहा है जहां यह केवल आज धाई प्रतिशत है और तोटल बज़ेक स्पेंडिंग अलोकेशन और जहां UNESCO न यह बेंश्मार्ग दिया है कि लगवाग यह चार से छे प्रतिशत तक होना चाहिए वही UGC के फंस लगातार घटाए जा रहे है और इसको लगवाग इस बार साथ से एकसत प्रतिशत घटा दिया गया है जह हम बात करते हैं सस्ती और अच्छी शिक्षा की वहीं यह सरकार लगातार शिक्षा बजट में बजट जो कम कर रही है तो मैं समझती हूँ इनकी नियत कहीं साफ नहीं है मन्शा कहीं सही नहीं है हमारे देश के युवाओं के और स्टूडन्स के प्रतिश वहीं आज हमारे देश का युवा निराश है जहां निराशा संभव को भी असंभव बना देती है तो मैं समझती हूँ जो वादे किये गए थे जो रोजगार को लेके सरकार पूरी तरह इसमें विफल रही है और लगातार बेरोजगारी दर बढ़ रहा है जहां आज यह बेरोजगारी दर 9.2 प्रतिशत है और जहां महलाओं का बेरोजगारी दर 18.5 प्रतिशत है तो मैं समझती हूँ लगातार युवाओं का मनोबल गिराने का काम इस सरकार ने किया है और अगनी वी जैसे योजनार राके इस सरकार ने नौजवानों का, युवाओं का, इस देश की पतिश्था का सम्मान गिराने का काम किया है जो सरकार शोशल जस्टिस की बात करती है लेकिन आज भी यह सरकार जातिकर जन्गर्ना से अपना मूँ मोर रही है जहाँ अनुसूचित जाती जन जाती पर होने वाले अपराद लगातार बढ़ रहे हैं और उत्तर पदेश में यह अपराद नंबर बन पे है और साथ ही महलाओं के साथ जगन अपरदाद लगातार बढ़ रहे हैं उत्तरपदेश आज इसमें भी टॉप लिस्ट पर है तो मैं पूछना चाहती हूं कि महलाओं को सुरक्षा को लेकर यह सरकार क्या कर रही है और जहां उत्तरपदेश में समाजवादी पार्टी की सरकार ने 1090 जैसी सेवाई चलाकर हमने अपनी माताओं बेहनों बेटियों को सम्मान दिलाने का उनका हग दिलाने का काम किया था तो इस बजट में क्या प्रवधान रखा गया है महलाओं की सुरक्षा को लेकर वही आज अगर सुरक्षा की बात करे तो लगबक 1.9th percent of GDP आज का खर्चा ये बजट दे रही है स्वास के लिए सबस्काइबन, भगचानी कोता रिर्र स्केड़ ले इसकर लागे में इस था लागे मोदी ने खाया है मैंक इस लुगरत गर रणाट वही आज का लिए वही में हैं प्रिएफ अली आखर्वाने के लिए रहापने लाग़ का इस. झार्ड़ बेश्गा कैं live है Sir, decision to exempt three cancer drugs is a welcome move by the Finance Minister, but it is a very small step in the right direction. Sir, ma'am, हमारे उत्तरपदेश में, लखनो में, एक cancer institute, जिसमें लगभग एक हजार करोड रुपे लगे हैं, वो तयार है. लेकिन ना केंद्र की सरकार, ना स्टेट की सरकार ये सुनिश्चित कर रही है कि सुचारू रूप से वो cancer institute चल सके. क्यूंकि cancer के केसे लगातार देश में बढ़ रहे हैं, और मेरा मानना है कि अगर ये cancer institute सही डंग से सरकार चला लेती है, तो सस्ता इलाज हम अपने देश्वासियों को दे पाएंगे. Ma'am, there is a massive gap between the demand and supply in the healthcare center, in the healthcare infrastructure. The doctors, the nurses, the technicians, इन सब की बहुत भारी कमी है, और जो बड़े-बड़े बादे कर रहे हैं, कि हमने बहुत बड़े-बड़े aims बना लिये हैं, medical colleges बना लिये हैं, लेकिन 100% तरीके से कोई भी medical college or aims उचारू रूप से प्रदेश में नहीं चल पा रहे हैं. क्योंकि भारी doctors की कमी है, nurses की कमी है, technicians की कमी है, इसी के साथ, जो teaching faculty में भी भारी teachers की कमी है. जो सरकार proportion के बारे में बात कर रही थी, जो भारत को अनीमिया मुख बराने के बारे में बात कर रही थी, तो मैं उनसे कहना चाहूंगे कि आप सभी अपने वादों में विफल हुए हैं. आपने जो वादे करे थे, लोगों को, आपने सारे वादे, जनता के साथ वादों को तोड़ने का काम किया है. जहां आप GDP की बात करते हैं, जहां आप third economy की बात करते हैं, कि हमारा देश तीसरी बड़ी एकनॉमी बनने जा रहा है, लेकिन वही हमें बात करनी है per capita income की, standard of living की बात करनी है, हमको महंगाई बांधने की बात करनी है, हमको इलाज, मुफ्त और सस्ता दिलाने की बात करनी है और जो capital expenditure की आप बात कर रहे हैं, तो मैं समझती इसमें भी समय सीमा तेह होनी चाहिए कि infrastructure के जो भी projects बन रहे हैं, उनकी समय सीमा निर्धारित हो, क्योंकि यह tax का money है, यह जनता का पैसा है, माम, two minutes I will take, माम, यह जनता का पैसा है और इसे सही धंग से इस्तेमाल करने के लि Reformation and Revolution, reformative and revolutionary changes can come in the country even after twelve years, but the dedication and concentration is required from the government. न array कातिना दानी जेडि़ औार फंड रीक्ता है, क Dafu कि य हीनले के सकति पत्रूब एुव मत, I am not playing a blame game here, I'm saying a responsible behaviour is the behaviour in which we're responding to the present situation, and if the government plays a responsible behaviour, then formative changes can come in the country. Thank you, Speaker.